नमस्कार दोस्तों, उत्तराखंड की संस्कृति परंपराएं अपने आप में एक संसार को समेटे हुए हैं। हर परंपरा के पीछे एक समृद्ध कथा कहानी है जिसके बारे में बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। देवभूमि की एक ऐसी ही परंपरा है भिटौली। इसके बारे में देवभूमि का हर शख्स तो वाकिफ होगा और इस परंपरा को निभाता भी होगा, लेकिन क्या आपको इससे जुड़ी कहानी मालूम है? आज हम इस वीडियो के जरिए भिटौली के बारे में बात करेंगे और आपसे गुजारिश है कि उत्तराखंड की इस समृद्ध परंपरा को अपने संग संबंधियों के साथ जरूर साझा करें ताकि उत्तराखंड की महान संस्कृति परंपरा से पूरी दुनिया वाकिफ हो। भिटौली उत्तराखंड की एक खूबसूरत परंपरा है जिसमें शादीशुदा बेटियों या बहनों को उनके मायके से प्यार और आशीर्वाद मिलने की रीति है। देवभूमि की हर बेटी चैत्र के महीने का बेसब्री से इंतजार करती है, बस इसी अपेक्षा में कि कब घर की राह निकलेगी। हर बेटी की अपेक्षा होती है कि उसकी माँ कब आएगी, चाहे वो कहीं भी हो। देवभूमि उत्तराखंड की इन परंपराओं ने ही लोगों के जीवन में मिठास घोली है। वैसे तो भिटौली के बारे में कई मान्यताएं हैं, लेकिन इस वीडियो में हम आपको इससे जुड़ी एक कहानी सुनाएंगे। एक गांव में देबुली और नरिया नाम के बहन और भाई रहते थे। देबुली के लिए अपना भाई बहुत दुलारा था और नरिया भी अपनी दीदी से बहुत प्यार करता था। वे दोनों एक साथ ही रहते, खेलते और खाते पीते थे। जैसे जैसे दिन बीतते गए, देबुली और नरिया बड़े होते गए। एक दिन ऐसा भी आया, देबुली की शादी घर वालों ने तय कर दी। कहानी के अनुसार देबुली का ब्याह उसके गांव से बहुत दूर किया गया। अब नरिया अपनी दीदी के वियोग में दुखी रहने लगा। ससुराल और मायका में काफी दूरी होने के कारण देबुली का मायका आना कम हो गया। नरिया देखता था कि गांव में अन्य विवाहिता त्योहारों में अपने घर आती थी। इस बात पर नरिया अपनी दीदी को ज्यादा याद करने लगा और दुखी सा रहने लगा। नरिया को देखकर उसकी ईजा को फिक्र होने लगी। ईजा ने नरिया से कहा, बहुत दिन हो गए, तू अपनी दीदी से मिलकर आ। कल तू अपनी दीदी से मिलकर आना और खाली हाथ मत जाना, मैं कुछ चीज़ें दे दूंगी तो देबुली को दे आना, उसे भी मायके की याद आती होगी। ईजा ने प्रसाद, पूरी, रायता, पुए, सिंगल, फल, साड़ी, बिंदी आदि की एक बड़ी सी टोकरी रखकर नरिया को दे दी और कहा कि जा, ये भेंट स्वरूप ले जा और अपनी दीदी को दे देना। नरिया खुशी खुशी देबुली के ससुराल को चल दिया। उसे वहां पहुंचने में दो चार दिन लग गए। जब नरिया देबुली के घर पहुंचा तो देखा दीदी तो सोई हुई है। नरिया ने कुछ घंटे इंतजार किया लेकिन देबुली नहीं उठी। काम करके थक गई होगी, इस विचार से नरिया ने भी उसे उठाना उचित नहीं समझा। दूसरे दिन शनिवार होने के कारण नरिया ने आज ही वापसी करने का सोचा, क्योंकि पहाड़ों में शनिवार को थोड़ा कामकाज या कहीं सफर में जाने के लिए उचित नहीं समझा जाता है, और नरिया भेंट वहां रखकर चला गया। बाद में जब देबुली की आंख खुली तो उसने सामान देखा तो नरिया को देखने लगी। वो बहुत दूर तक गई, लेकिन तब तक नरिया तो जा चुका था।
देबुली को पश्चाताप होने लगा कि मेरा भाई इतना लंबा सफ़र तय करके आया, भूखा भी होगा और मैं सोती रह गई। वो रोने लगी और बोली, मैं भूखो मैं सीती, मतलब भाई भूखा रहा और मैं सोती रह गई, और ये रट लगाने लग गई। पश्चाताप में देबुली का मन इस प्रकार आघात हुआ कि भय भूखो मैं सीती की रट लगाते लगाते देबुली के प्राण निकल गए। माना जाता है कि अगले जन्म में देबुली घुघुती नाम की पक्षी बनी, जो कि चैत्र मास में भय भूखो में सीती की आवाज़ लगाती है। भिटौली उत्तराखंड की विशेष और एक भावनात्मक परंपरा है। विवाहिता महिला चाहे जिस भी उम्र की हो, उसे भिटौली का बेसब्री से इंतजार रहता है। अगर आप उत्तराखंड से हैं और भिटौली की इस परंपरा को निभाते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही इस समृद्ध परंपरा और आपसी प्रेम की इस कहानी को अपनों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें। अगर आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।